Hello friends, how are you? I hope that you all have been taking a very very good care about your health as well as your studies. आज इस वीडियो में एक हम नई चीज़ शुरू करने जा रहे हैं। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर ज़रूर करें, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज तो कर ही लें अपना favourite channel English by S Goswami. इसमें हम शुरू कर रहे हैं क्लास फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में चलने वाली Typical Grammar की बुक का सॉल्यूशन। जी हाँ, सारे रूल्स चाहे वो किसी भी ग्रामेटिक स्किल के हों वो हमने अपने channel पर ऑलरेडी पोस्ट कर दिए हैं और आगे भी करते रहेंगे। आप रूल्स वहाँ से सीखिए। इस बुक का सॉल्यूशन, इसकी जितनी भी एक्सरसाइजेज हैं वो अब आपको सीरियल वाइज, आज हम पहली एक्सरसाइज जो डायरेक्ट एंड indirect Narration की है वहाँ से शुरू कर रहे हैं। आपको सॉल्यूशन यहाँ मिलेगा। सीखने के लिए रूल्स आपको प्लेलिस्ट में जाकर डायरेक्ट एंड indirect के वीडियोस पड़े हुए वहाँ से सीख सकते हैं। इसमें सीधे आपको सॉल्यूशन मिलेगा जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स दीजिए जिससे हम आगे भी इस काम को और आगे बढ़ा सकें। क्लियर? शुरू करते हैं exercise number 1 का सॉल्यूशन। सेंटेंस नंबर 1 देखेंगे। Asha says to Mohan comma inverted commas I shall give you a book. इसका indirect होगा, आप नीचे देख सकते हैं। Asha tells Mohan that I first person है, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट आशा के अनुसार बदला जाएगा। She will, आई के साथ शैल आता है इसलिए जब उसकी जगह पर हम शी लाएँगे तो वहाँ विल होगा। गिव you object है मोहन के अनुसार, him a book. Number 2, I say to her comma inverted commas I will go to Delhi with you. क्या करेंगे इसका? I tell her that I will go to Delhi. केवल एक चेंज होगा छोटा, you second person को चेंज करेंगे ऑब्जेक्ट हर से। नंबर 3, they say to me comma inverted commas we have a book for you. इसका हो जाएगा they tell me that they have a book for me. Number 4, you say to them comma inverted commas my pen is with you. Indirect देखेंगे, you tell them that, my को चेंज करेंगे यू से, your pen is with you object को चेंज करेंगे देम से, तो वहाँ हो जाएगा देम।
Number 5, you say to Ram, comma inverted commas, I को चेंज करेंगे सब्जेक्ट यानी कि यू, यू लर्न, आई के साथ माई था तो यू के साथ योर हो जाएगा, your lesson daily. Number 6 देखते हैं, he will say to you, comma inverted commas, I can not help you with my book. तो he will tell you that he can not help you का यू ही रहेगा क्योंकि सेकंड पर्सन को चेंज करते हैं अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट जो ऑलरेडी यू है। विद माई बुक, तो आई के साथ माई था इसलिए ही के साथ his book. Number 7, you say I am writing a letter to her. You say that, I को चेंज करते हैं हमेशा सब्जेक्ट से, तो you are writing a letter to her. चूंकि आई के साथ एम था, आई को हमने यू से रिप्लेस किया तो यू के साथ एम तो लगा नहीं सकते, इसलिए हम यू के साथ आर का यूज करेंगे। ये बात हमें पहले से ही पता होनी चाहिए कि यह एक्सरसाइज प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस की है, इसमें टेंसेस में चेंज नहीं होगा जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट करेंगे। नंबर 8 पर आएंगे, he says that we are human beings. वह कहता है हम मानव हैं, मानव जाति से हैं, तो ये सबके लिए कहा जा रहा है, किसी एक के लिए नहीं, तो ये यूनिवर्सल सेंटेंस हो गया। तो he says केवल दैट लगाएंगे और बाकी सेम रखेंगे। ठीक है, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। नंबर 9 पर आते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग है। राम सेज टू सीता। कई बार आर ए एम राम होता है, ज़्यादातर आर ए एम ए भी रामा ही है, तो इसे बॉय मानेंगे, अगर इसे गर्ल मानेंगे तो यहाँ मेंशन करेंगे। मैं इसे बॉय मानकर चलता हूँ। तो Rama says to Sita I will teach you Hindi. तो Rama tell Sita that, I की जगह पे ही लिख देंगे, कोई डाउट हो तो ब्रैकेट में बॉय लिख दिया है। अब आई के साथ ऑलरेडी विल था, इसलिए यहाँ पर हम ही के साथ शैल यूज करेंगे। हो सकता है इसके लिए कोई कुछ भी कहे, लेकिन सच्चाई यही है, जब आई के साथ विल यूज किया गया तो आई की जगह जब ही आएगा तो वहाँ शैल आएगा। टीच, यू कौन है, सीता, हर ब्रैकेट में गर्ल लिख देंगे, Hindi. Number 10, I say that I have pass the examination. इसमें कोई डाउट नहीं है, ना इफ है ना बट है, क्योंकि सब्जेक्ट भी आई है और फर्स्ट पर्सन आई है। Number 11, he says to his sister that I shall give you some sweets. तो हो जाएगा he tells his sister that I है first person according to subject he के अनुसार, तो ही आई के साथ शैल था इसलिए ही के साथ will give, you की जगह पे sister her some sweets.
ठीक है, अगले पर आते हैं। The teacher says to me you make too much noise. तो the teacher tells me that I, you है सेकंड पर्सन अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट जो कि है मी, तो हो जाएगा I make too much noise. Number 13, she will say my parents are poor. तो she will say that my आया है शी के लिए, तो her parents are poor. Number 14 है she says to you I have not given you the book. तो she tells you that I according to she change करेंगे, शी आई के साथ हैव तो शी के साथ हैज not given you, वहाँ ऑब्जेक्ट पहले से यू है इसलिए इसे कोई चेंज नहीं करेंगे, द बुक। नंबर 15 देखें, Ram says that we can not be quite happy in this life. हम इस जीवन में प्रसन्न नहीं रह सकते, पर्याप्त रूप से प्रसन्न नहीं रह सकते, ये सबके लिए कहा गया है। यूनिवर्सल सेंटेंस है, वी उसने अपने परिवार या लोगों के लिए नहीं, सभी लोगों के लिए, पूरी मानव प्रजाति के लिए कहा गया है, इसलिए यहाँ पर केवल दैट लगाएंगे। Last but not the least, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, he tells me that he is not sure whether I की जगह पर he will be able to finish the work without your को बदलेंगे मी, यानी कि my help. ठीक है, सेंटेंस थोड़ा लंबा था इसलिए मैंने इसको डायरेक्ट सोल्यूशन दे दिया। प्लीज़ इसको ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और channel subscribe करें। कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर दें, आगे से और बेटर तरीके से समझाया जा सके।